हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल और आज मेरे बाइक का फ्यूज उड़ गया है जिसके विश से कोई भी फंक्शन काम नहीं कर रहा है तो देखिए मैं इस स्विच आउन किया बाइक को लेकिन जो मीटर का लाइट होता है वो आउन नहीं हुआ इसका मतलब है कि फ्यूज का प्रॉब्लम है तो आज मैं आपको बताऊंगा कि हम आर 15 के फ्यूज को कैसे चेंज करते हैं और इसका जो फ्यूज है वो सीट के नीचे आपको मिलेगा तो हमें इस वाले सीट को हटाना ओगा और इस सीट को रिमूब करने के हमें एक एलंग की और एक स्क्रू डाइवर चाहिए तो यहाँ पे वो फ्यूज में तो यहाँ पे वो फ्यूज मिलेगा आपको यह वाला जो सॉक्रेट है इसके अंदर ही फ्यूज है और यह जो फ्यूज आप देख रहे हैं यह एक एक्स्ट्रा फ्यूज कंपणी देती है तो इसको सबसे पहले मैं निकाल लेता हूँ यह नया फ्यूज है अब सबसे पहले इसके कवर को रिमूब करेंगे अब इसमें एक सॉक्रेट लगा होगा उसको निकालना है उसके अंदर यह फ्यूज मिलेगा आपको तो इस वाले फ्यूज को हमें चेंज करना है नया वाले फ्यूज है इसको इसमें लगा देना है इसको लगाने के बाद वापस इस सॉक्रेट को इसमें लगा देना है और एक नए फ्यूज मर्केट से लाके इस वाले डाल देना है तक कि आज कभी अगर्षण गाटाने के इस वाले फ्यूज मार्केट से लाके इस वाले इसलोट में ढाल देना है। तो एक फ्यूज एक्स्टा रखना चाहिए बाइक में अब मैं बाइक स्टार्ट करके देखता हूँ तो दोस्तो आप बाइक का सारा फंक्शन काम कर रहा है मैं एक बात आपको बता देना चाहता हूँ अगर आप कहीं दूर सफर में जा रहे हैं और आपके साथ अगर ऐसी प्रॉब्लम हो जाए और आपके पास या तो टूल्स नहीं हुआ या फ्यूज नहीं हुआ आपके पास तो आप बाइक को गियर में डालके दखके मारके आप स्टार्ट कर सकते हैं एक्चुली फ्यूज बढ़ने के बाद जितना भी लाइटिंग वाली फंक्शन है बाकी जो लाइट लाइट का जो फंक्शन होता है या हॉर्ण का या सेल पर स्टार्ट की सब काम नहीं करेगा तो दोस्तों आज के लिए अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और सेर करना ना भूले थैंक यू